Hello friends, Aashi Stitching में आपका स्वागत है। आज मैं सादा ब्लाउज यानी कि बेल्ट ब्लाउज की कटिंग बताने जा रही हूँ। तो ये मेरा ब्लाउज पीस है और इसमें दोनों तरफ से बॉर्डर दिया है, देखिए इस तरीके से। और ये ब्लाउज जो मैं बनाऊंगी थोड़ा सा लंबा बनाऊंगी, 16 इंच तैयार मैं ब्लाउज बनाऊंगी। तो उसके लिए मैं बैक पार्ट की कटिंग 17 इंच का करूँगी और फ्रंट पार्ट की कटिंग मैं 18 इंच का करूँगी। तो उसके अकॉर्डिंग इसकी लंबाई बहुत कम आ रही है। तो एक तरफ का बॉर्डर तो ब्लाउज़ के बैक पार्ट में चला जाएगा और एक तरफ का बॉर्डर स्लिप्स में जाएगा। तो बीच वाला कपड़ा जो बच रहा है उससे मैं फ्रंट पार्ट की कटिंग नहीं कर पाऊंगी, क्योंकि ब्लाउज़ की लंबाई के अकॉर्डिंग ये कपड़ा छोटा पड़ जाएगा। तो देखिए इसको मैं कैसे कटिंग कर रही हूँ। अगर आप इससे छोटा ब्लाउज बना रहे हैं उसके लिए भी सही रहेगा, आप इस तरीके से कटिंग कर सकते हैं जैसे मैं कर रही हूँ, क्योंकि जो ऊपर वाला बॉर्डर है उसे आप स्लिप्स कटिंग कर सकते हैं और नीचे वाला बॉर्डर ब्लाउज के बैक पार्ट में रख सकते हैं। तो देखिए अपने चेस्ट के अकॉर्डिंग मैं इसको फोल्ड कर ली हूँ, चेस्ट का चौथा भाग, और फिर उसमें 2 इंच मार्जिन वाला कपड़ा रखते हुए मैं फोल्ड कर ली हूँ डबल में इसको। और डबल में फोल्ड करने के बाद देखिए ब्लाउज़ की बैक पार्ट की लंबाई मैं 17 इंच रखी हूँ। तो एक निशान में 17 इंच पर लगा करके और निशान को मैं सीधा मिला ली हूँ। अब इतना कपड़ा मैं पहले कटिंग करके निकाल लूँगी, क्योंकि इससे मैं बैक पार्ट की कटिंग करूँगी। अब जो कपड़ा बचेगा उस कपड़े को मैं दूसरे तरीके से फोल्ड करके और उसमें से मैं फ्रंट पार्ट की कटिंग करूंगी और जो कपड़ा बचेगा उससे मैं स्लीव्स की कटिंग करूंगी। तो देखिए ये वाला जो कपड़ा मैं कट की हूँ इससे मैं बैक पार्ट की कटिंग कर लूँगी। अब इस तरीके से इसको फोल्ड कर लेना है। देखिए ऐसे फोल्ड करने पर अब इसमें से फ्रंट पार्ट की कटिंग कर लेना है और स्लीव्स की कटिंग करनी है। तो इसको देखिए मैं इस तरीके से रखी हूँ। अब मैं इसमें क्या करूँगी, जो बॉर्डर है ऊपर वाला उसको मैं कटिंग करके निकाल दे रही हूँ, क्योंकि बॉर्डर सहित हम स्लीव्स की कटिंग नहीं कर सकते हैं, कपड़ा ये कम हो रहा है। और जो नीचे वाला जो थोड़ा सा बॉर्डर बचा था उसको भी मैं कटिंग कर दी हूँ। इस बॉर्डर को हम स्लीव्स पर ही अटैच करेंगे, लेकिन बाद में अटैच कर लेंगे स्टिचिंग के टाइम। तो देखिए इस तरीके से जो कपड़ा मैं फोल्ड की हूँ ऐसे ही हमको फ्रंट पार्ट की कटिंग करना है। तो सबसे पहले मैं ब्लाउज की बैक पार्ट की कटिंग कर ले रही हूँ, इसी के अकॉर्डिंग मैं फ्रंट पार्ट की कटिंग करूँगी। तो देखिए यहाँ मैं शोल्डर रख रही हूँ 5.5 इंच, नेक की चौड़ाई में रख रही हूँ 2.5 इंच, आर्म होल की लंबाई में रख रही हूँ 6.5 इंच। 40 साइज़ का ब्लाउज है ये, तो उसका चौथा भाग आएगा 10 इंच और 2 इंच में रखी हूँ मार्जिन के लिए। तो एक निशान 10 इंच पर और एक निशान 12 इंच पर लगा लेना है। निशान को अच्छे से सीधा मिला लेना है। अब यहाँ से आर्म होल की गोलाई का शेप देना है। तो ब्लाउज का ये बैक पार्ट है, तो मैं 1.5 इंच पर निशान लगा करके और गोलाई का मैं शेप दे दी हूँ। नीचे से कमर का चौथा भाग रखना है और नीचे 1 इंच प्लस करेंगे हम टक्स के लिए, जो कि हम बैक पार्ट में टक्स लगाते हैं उसके लिए, और फिर 2 इंच प्लस करना है मार्जिन वाला। तो इस तरीके से नीचे भी मैं दो निशान लगा ली हूँ। निशान को सीधा मिला लेना है। सीधा मिलाने के बाद देखिए यहाँ मैं नेक की लंबाई रख रही हूँ 9.5 इंच। आप अपने अकॉर्डिंग बड़ा या छोटा रख सकते हैं नेक की लंबाई। नीचे से मैं नेक की चौड़ाई 3 इंच ली हूँ और इस तरीके से बॉक्स जैसा निशान बना करके और यहाँ गोलाई का शेप देना है। इसमें मैं गोल नेक ही बना रही हूँ, तो मैं गोलाई का शेप दे दी हूँ।
ऊपर से शोल्डर को हाफ इंच डाउन कर लेना है। अब डाउन करने के बाद देखिए अब इसी निशान के अकॉर्डिंग कटिंग कर लेना है। तो देखिए इसमें मैं टक्स का निशान भी लगाना बता दे रही हूँ। फोल्ड वाले साइड से मैं फाइव इंच पर निशान लगाई हूँ और लंबाई भी मैं इसकी 5.5 इंच रखी हूँ टक्स की लंबाई। और देखिए दोनों साइड हाफ हाफ इंच का निशान लगा करके और निशान को मैं पहले वाले निशान में मिला ली हूँ। तो देखिए अब इसी निशान पर मैं कटिंग कर ले रही हूँ। कटिंग करने के बाद आप चाहें तो इसको रख करके फ्रंट पार्ट की कटिंग कर सकते हैं, लेकिन फ्रंट पार्ट में हमको वन इंच एक्स्ट्रा लंबाई बढ़ाना है। तो देखिए इस तरीके से जैसे मैं पहले कपड़े को फोल्ड करके रखी थी, इस तरीके से रख करके आप वन इंच का लंबाई बढ़ा सकते हैं, लेकिन मैं अलग से आप लोग को मेजरमेंट करके बता दे रही हूँ। सबसे पहले हम इसमें हाफ इंच का निशान लगाएंगे। ये फ्रंट ओपन रहेगा तो इसमें हुक पट्टी और आई पट्टी फ्रंट पार्ट में लगेगी, तो उसके लिए मैं हाफ इंच का निशान लगा रही हूँ, जो कि हुक पट्टी और आई पट्टी जब हम अटैच करेंगे उसके लिए। तो इस तरीके से हाफ इंच का निशान लगा करके निशान को सीधा मिला लेना है। ये निशान लगाने के बाद हम शोल्डर का निशान लगाएंगे। तो शोल्डर हम सेम रखेंगे, जितना मैं बैक पार्ट में रखी थी सेम उतना ही, और नेक की चौड़ाई भी सेम वही रखना है। तो नेक की चौड़ाई मैं 2.5 इंच रख ली हूँ और शोल्डर का निशान मैं 5.5 इंच पे लगा रही हूँ। आर्म होल की लंबाई का भी निशान सेम रखना है, यानी कि 6.5 इंच। निशान को सीधा मिला लेना है। अब यहाँ से जो निशान मैं हाफ इंच का लगाई हूँ वहाँ से आगे के साइड हमको इस तरीके से इंच टेप को रखना है और चेस्ट का चौथा भाग यानी कि टेन इंच और फिर टू इंच प्लस करना है उसमें मार्जिन के लिए। तो एक निशान टेन इंच पर और एक निशान ट्वेल्व इंच पर लगा करके निशान को मिला लेना है। अब इसमें आर्म होल की गोलाई का शेप देना है। तो ये फ्रंट पार्ट है तो इसमें मैं वन इंच पर निशान लगाई हूँ कोने में और फिर गोलाई का मैं शेप दे दी हूँ। अब नीचे से देखिए इसकी लंबाई मैं एटीन इंच रख रही हूँ। बैक पार्ट की लंबाई मैं सेवनटीन इंच रखी थी और फ्रंट पार्ट की लंबाई मैं एटीन इंच रख रही हूँ। तो नीचे से थोड़ा सा कपड़ा मेरा बड़ा हो रहा है तो उस निशान को मिला लेना है और जो कपड़ा बड़ा हो रहा है उसको कटिंग करके निकाल देंगे हम बाद में। नीचे कमर का चौथा भाग रखना है, फिर प्लेट्स के लिए रखना है वन इंच और फिर मार्जिन के लिए रखना है, यानी कि जैसे बैक पार्ट में मैं निशान लगाई थी सेम उसी तरीके से फ्रंट पार्ट में भी निशान लगा लेना है। अब नेक का निशान लगा रही हूँ तो नेक की लंबाई मैं इसमें सिक्स इंच रख रही हूँ और नीचे से नेक की चौड़ाई मैं थ्री इंच ली हूँ। इस तरीके से इसमें भी बॉक्स तैयार करना है और फिर गोलाई का शेप दे देना है। अब इसमें बेल्ट का निशान लगाना है। ये बेल्ट ब्लाउज है तो बेल्ट के निशान के लिए देखिए ये ब्लाउज मेरा वन इंच बड़ा है तो मैं देखिए फोल्ड वाले साइड से मैं 5.5 इंच पर निशान लगा रही हूँ। अगर आपका ब्लाउज इससे छोटा है, आप 15 इंच तैयार ब्लाउज बना रहे हैं तो आपको निशान 4.5 इंच पर लगाना है। और कमर वाले साइड से मैं 3.5 इंच पर निशान लगाई हूँ और देखिए फोल्ड वाले साइड से भी मैं एक निशान 3.5 इंच पर लगा करके और इसका सेंटर मैं निकाल ले रही हूँ। तो एक निशान सेंटर में लगा लेना है और जो निशान मैं 5.5 इंच पर लगाई थी वहाँ से नीचे के साइड से हल्का सा राउंड देते हुए हम इस निशान को इस तरीके से मिला लेंगे। तो देखिए ये बेल्ट का निशान लग गया है। अब इसमें टक्स का निशान लगाना है। तो देखिए जो निशान मैं बेल्ट के लिए लगाई हूँ और जो निशान मैं नेक के लिए लगाई थी दोनों का सेंटर निकालना है। तो एक निशान मैं सेंटर में लगा ली हूँ और टक्स की लंबाई में रखी हूँ थ्री इंच और देखिए दूसरा टक्स का निशान मैं फोल्ड वाले साइड से यानी कि जो निशान मैं हुक पट्टी और आई पट्टी के लिए लगाई थी वहाँ से 4.5 इंच का निशान लगा करके और इसकी लंबाई में 3 इंच रख ली हूँ। ठीक है, तो इस तरीके से दो निशान बना ली हूँ। अब दोनों के बीच की दूरी को नाप लेना है और सेम वही दूरी हम तीसरे टक्स में भी रखेंगे और चौथे टक्स में भी रखेंगे। जो चारों टक्स की दूरियां होती हैं एक बराबर होनी चाहिए। तो देखिए इसकी दूरी 2.5 इंच आ रही थी तो 2.5 इंच पर एक निशान मैं लगा ली हूँ और फिर जो चौथे टक्स का निशान है वहाँ भी मैं लगा ली हूँ। अब जो तीसरा टक्स है उसको कमर वाले साइड हम तिरछा मिला लेते हैं और जो चौथा टक्स है उसको हम आर्म होल के सेंटर में मिला लेते हैं। तो इस तरीके से चारों टक्स का निशान मैं लगा ली हूँ। अब ऊपर से इसमें भी शोल्डर को डाउन कर देना है और फिर इसी निशान पर कटिंग कर देना है। तो देखिए ये इतना कपड़ा मेरा एक्स्ट्रा हो रहा था तो इसको मैं कटिंग करके निकाल दी हूँ। फिर साइड से इसकी कटिंग कर लेनी है इस तरीके से। देखिए तो ये फ्रंट पार्ट की भी कटिंग हो गई है। ऊपर से शोल्डर को भी हाफ इंच डाउन कर लेना है। दोनों पार्ट की कटिंग हो गई है। ये फ्रंट ओपन रहेगा तो पहले से ही ओपन है, उसमें कपड़े को मैं जिस तरीके से फोल्ड करके रखी थी तो उसमें पहले से ही ओपन था वो। अब ये जो कपड़ा बचा है तो देखिए स्लीव्स के लिए थोड़ा सा कपड़ा कम हो रहा है। ये नीचे आर्म होल की जो लंबाई आएगी वहाँ कपड़ा कम हो रहा है, तो इस तरीके से कपड़े को हम बराबर कर लेंगे। और जो मैं फ्रंट पार्ट की कटिंग की हूँ और नीचे से जो कपड़ा निकला है उसको हम यहाँ अटैच कर लेंगे, यानी कि ज्वाइंट करके। और फिर देखिए ज्वाइंट करने पर इसकी लंबाई आ जा रही है। तो मुझे सेवन इंच का स्लीव्स बनाना है तो ये फोर्टीन इंच इसकी लंबाई है, तो इसमें से दो स्लीव्स की कटिंग हो जाएगी। तो ज्वाइंट करने के बाद मैं स्लीव्स की कटिंग कर लूँगी और स्टिचिंग के टाइम में ये जो बॉर्डर दिया है उसको मैं अटैच कर लूँगी। बाकी जो कपड़े का टुकड़ा बचा है उसे मैं हुक पट्टी और आई पट्टी की कटिंग कर लूँगी। तो वीडियो आपको कैसा लगा आप कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, वीडियो को लाइक करिएगा। Thank you.